के हाई रेकलान अर्था प्रोफेसर्स के पोस्ट पर कंडिडेट्स अब लेबल नहीं है या स्टी ओवी सी के अथ हमाई डे रिजर्ब किया जाना चाहिए तो कांग्रेस पार्टी ने प्रोटेस्ट किया कल और अब कोरी गंडम जारी कर दिया यूजीशी ने कि हम ऐसा करने नहीं जा रहे हैं लेकिन इसने इस से हमें एक सच रखने का मौका मिला है कि जो मोहन भागवजी ने कभी कहा था कि आरच्छन का रिविव होना चाहिए वह बात अब सत्यापित हो गई हलाकि बिहार का चुनाओ हारने के बाद उन्होंने कहा था हमने नहीं किया बाद में वह आरच्छड की मजम्मत भी किया उन्होंने लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो ए से रिजिनिंग दी जाती है कि कंडिडेट अब लेबल नहीं है गलत है प्रेस स्टेट्मिंट अभी जाएगा उसमें प्रोफेसर रतनलाल दलही नुवस्ट्री के हैं हिंदू कालेज के इग्यारा किताब में लिखी हैं दोहजार अठार से प्रोफेसर सिप के लिए इलिजबिल हैं एक केस स्टेडी में दे रहा हूं प्रोफेसर उनको नहीं बनाया गया हंडेट फिप्टी नाइन इंस्टिट्स जो इंस्टिट्स इंपार्टेंट्स कंटी की जो इंस्टिट्स है उन में से जैसे कि हम आपको बताते हैं कि उन में से एक भी एक भी S.C.S.T. के लोग नहीं है तो मैं इस मामने में धन्यवाद भी करूँगा UGC को कि UGC ने मुझे रखने का मौका दिया देखे इसमें IIT 23 है, NIT 31 है, IIIT 23 है, School of Planning Architecture 3 है, Indian Institute of Management 20 है, National Institute of Regents 6 है वगेरा वगेरा इसमें एक भी डारेक्टर एक भी वीसी नहीं है उत्तर व्रदेश में 30 स्टेट इन्वंस्टीज गॉर्मेंट फंडेड है, एक वाई चांसलर नहीं है सेंटर गॉर्मेंट में 45 इन्वंस्टीज हैं, जिसमें एक S.C. है और एक S.C. है और मिनिस्टर सुभा सरकार जी ने पार्लामेंट में बोला एक हजार पांस प्रोफेसर्स में 69 इस्टीज के हैं, जो 6.68 आता है पंदर एस्टी के हैं, जो 1.4 आता है, 41 OBC के हैं, जो 4.7 आता है यानि यह इस्थिती है यह नहीं भरा जा रहा, यह कहते हुए कि candidates are not found suitable, मैंने एक example दिया है प्रोफेसर रतनलाल का, मैं hundreds examples दे सकता हूँ कि SC, HD, OBC के associate professors are suitable for professor post but, interview में उनका marks कम कर दिया जाता है एक study दी जा रही है आपको इस, ओ, study में, civil services में SC के लिए, OBC के लिए, OBC के लिए, UPSC में अलग से interview board बनाया जाता है ताकि, justice किया जाए यह हम मानते हुए कि SC, ST, OBC के जो UPSC के interview हैं या जो conunders हैं, यह weak हैं इनको अलग से board दिया जाए, जब return exam का मामला आता है तो OBC और general category के return marks में एक percent का भी फरक नहीं है, कम है और यह interview में कितना difference आता है, पांच percent का आता है यह discrimination नहीं है सिरूल कास्ट का और general category के return में दो percent का फरक है और interview में एक percent का difference है यह discrimination नहीं है यह हिंदुस्तान टाइम्स की report, हिंदुस्तान टाइम्स ने रिपोर्ट फाइल किया है कि rampant discrimination है मैं धन्यवाद करता हूँ UGC को कि कम सकम हमें मौका दिया यह कहने का कि 45 central government के universities में aksc है के वल aksd है 159 जो institutes of excellence हैं country के उसमें aksc aksd नहीं है interview में discriminate किया जाता है OBC का aksd का मैंने बता दिया उसी तरीके से अगर आज professors की post vacant है तो यह बात नहीं कि SC, ST, OBC के candidate अब लेबल नहीं है अब लेबल हैं उनको reject कर दिया जाता है ताकि de-reject करके fill up किया जा जन्रेल कटेगरी से जब कारपुरी ठाकूर को भारत रतन का सम्मान घोसित किया तभी मुझे डर लग गया कि कुछ न कुछ गड़बल होने वाला अब कारपुरी ठाकूर के विचार को और मारेंगे RSS ने पूरी जिन्दगी कारपुरी ठाकूर जी का विरोध किया और उसका पैणाम हुआ कि जो कांग्रेस और RGD की सरकार के दबाव से नितिश कुमार जी को करीब पांच लाख नोकरी देनी पड़ी यही नितिश कुमार जब बीजेपी के साथ थे तो क्यों नहीं नोकरी मिलती है उसके वज़े से बीजेपी घपड़ा करके टापल डाउन किया है चुकि मोधी जी ने दस साल में करीब नव लाख तक ही रोजगार दिया अकेले राहुल गांधी जी खरगे जी के नेतरत में चल रही कांगरेश और लालू जी के नेतरत में चल रही आरजेडी के सहयोग से बनीर बिहार की सरकार ने करीब पांच लाख रोजगार दिया इसलिए सरकार गिराय है इनों तो आरच्छन विरोधी है यह मनुबादी है दलिद विरोधी है OBC विरोधी है और कारफुरी ठाकुर्जी के विरोधी है सोशल जस्टिस के विरोधी है धन्यवाद मेरे सही होगी लेलोटिया जी अपनी बात को रखेंगे जो वो इसे हैं प्रिंट वाले लोग है उनको दे दो इंग्लिस बहुत बहुत धन्यवाद आप सब को आज इस मैधपूर्ण प्रेसवारता के अंदर जो आमंत्रित किया गया हम लोग यहां पर जो अभी UGC ने एक रिसेंटली एक ड्राफ्ट पेश किया डी रिजर्वेशन को लेकर एजुकेशन इंस्टूट्स के अंदर उसको कंडेम करने के लिए हम यहां पर उधित्राज जी के साथ में उपस्ते थें मैं बाबा साथ भीम रहो अंबेटकर जी को कोट करना चाहूंगा उन्होंने कहा था दे प्रोग्रेस अफ एनी सोसाइटी डिपेंस अन दे प्रोग्रेस अफ एजुकेशन इन देट सोसाइटी और इसके साथ साथ मैं सावितरी बाई फूले फातिमा शेक चतरपती साहुजी महराज को भी याद करना चाहूंगा कि समाज के लिए उन्होंने शिक्षा को कितना महत्पून समझा था और आज ठीक उसके विपरित जो बाबा साब भीमबराओं अमबेटकरजी ने समिधान में SC, ST, OBC महिलाओं के लिए जो शिक्षा महत्पून बताई थी राइट टू एजुकेशन की बात कई थी आज उसको धीरे धीरे पुरी साजिश के तहट भारतिय जंता पार्टी और RSS समिधान को पूरा खतम करना चाती है, हमारे उस अधिकार को छीनना चाती है जो समिधान में बाबा साब भीमबराओं अमबेटकरजी ने हमको दिया था यहाँ पर जो UGC के चेर्मेने हमारी ये डिमांड भी है कि जो जगदीश कुमार है, जो UGC के अभी चेर्मेने ये कौन है इनको तुरंत परभाव से टर्मिनेट किया जाए और ये जो इनकी डिमांड है, जो इनका प्रपोजल है इसको विड्रॉ करें लिखित में, माफी मांगे पुरे SCST, OBC जो भौजन समाज है उससे जो हमारा शिक्षित वर्ग है, अगर वो शिक्षित वर्ग को इस तरीके से डिस्टर्ब करना चाहते हैं अभी उलेख, प्रोफेसर रतनलाल जी का यहां पर हमारे साथी बहुती सीनियर लीडर उधित राज जी ने किया कि उनको दशकों तक पढ़ाने के बाद भी युनिवर्स्टी के अंदर उनको अभी रेगुलराइज नहीं किया ठीक उसी तरीके से प्रोफेसर रितु कुमार जो भी युनिवर्स्टी के अंदर धरना दे रही हैं प्रोफेसर लक्षमन यादव जिनको मैं मेंशन करना चाहूंगा कि उनको नौकरी से निकाल दिया यह डियरिजर्वेशन की बात नहीं करें तो नौकरियों से भी निकाल रहे हैं और अभी जिस तरीके से अभी उदित राजी यहां पर कह रहे थे कि not found suitable कहकर यह लोग हमारे जो SC, ST, OBC के जो teaching staff है non teaching staff है उसकी जगह पर general community के लोगों को वहां पर नौकरी दे देते हैं और यह सही खा कि सोच बहुत खतरनाक सोच है जो सविधान से परे है और यह मनुवादी की सोच है यहां पर यह जो chairman जगदीश कुमार है इनको पहले BJP ने appoint किया इनको JNU के अंदर महाँ पर vice VC बनाया और वो बनाने के पीछे सोच थी कि वो इतना prestigious institution था कि उस institution के अंदर एक divide करें और वो divide ऐसा कर दें कि उसका जो महत्वा JNU का जो उसकी sanctity थी उसको सेफरिनाइस कर दिया और आज वहाँ पर जो students हैं उनके मन में इतनी खटास पैदा हो गई कि वहाँ पर वो आज धर्म की राजनीती JNU के अंदर गुज गई ये मुझे कहने में कोई घुरेज नहीं कोई परेज नहीं कि जगदीश कुमार को तुरंट टर्मिनेट किया जाए क्योंकि ये बीजेपी का अपॉइंटमेंट नहीं है ये आरेसेस का स्टूज है जो एक भगवा करन की विचारधारा को दिमाग में रख कर आज यूनिवर्स्टी में काम कर रहा है यहाँ पर मैं करोनलोजी के ओपर भी बात करना चाहूँगा कि ये जो इन्होंने शुरुवात आज एक ड्राफट पेश करके यहाँ पर किया इसके पीछे जो इनके एजुकेशन के मिनिस्टर हैं उन्होंने एक स्टेट्मेंट दिया पार्लेमेंट के अंदर और उन्होंने कहा कि 42 परसेंट धर्मेंदर परधाण जो मिनिस्टर है उन्होंने बताया कि 45 सेंट्रल यूनिवर्स्टी के अंदर 42% अभी SC, ST, OBC की vacancies vacant हैं अगर Central Universities में 42% अगर vacancy SC, ST, OBC minority की हैं और जिस तरीके से अभी उदेत राज्ये ने उलेक किया कि वो वहाँ पर SC का एक और ST का एक ये लोग अभी अभी वहाँ पर कारेरत हैं जबकि वहाँ पर हमारी जो संख्या होनी चाहिए थी वो 7,000 जो sanctioned SC, ST, OBC की जो पूस्ट हैं उसके अंदर 3,007 हमारी वहाँ पर अभी vacancies हैं तो ये बहुत गंभेर मुद्दा है और अभी जैराम रमेश जी ने भी इसके उपर एक स्वीट किया और पूरी Congress Party ने एक फैंसला लिया कि हम लोग इस draft का विरोत करेंगे क्योंकि हम ये मानते हैं कि जिस परिवार में जिस समाज में अगर शिक्षा खतम हो जाएगी तो वो समाज कभी progress नहीं कर सकता आगे नहीं बढ़ सकता और ये बाबा साब भीम रहा हों बेट करकी सोच को लेकर हम ये मांग करते हैं कि जो बीजेपी आरेसेस ने जो पिछले दो हजार पंदरा के अंदर जो पचपन परसेंट यूजी सी का जो एक उनका बजट था उसको रिड्यूस किया और उसको कंटिनुसली हर साल उसको कम करते करते एक सीधा अटैक कर रहे हैं वो लोग हमारे एजुकेशनल इंस्टूशन के उपर, SC, ST, OBC, स्टूडेंट्स के उपर, टीचिंग, नॉन टीचिंग स्टाफ के उपर, कि जब हमारे पास में बजट ही नहीं होगा, तो इनके पास में एक और भाना आ जाएगा, कि हमारे पास में पैसा नहीं है, बजट नहीं है, तो हम नहीं नहीं दे सकते हैं, और जो हमारी नौकरियां बैकलॉग के अंदर खाली पड़ी हैं, बैकलॉग भरने का काम नहीं कर रहे हैं, उस बैकलॉग के ओपर ये लोग ये बात करेंगे, कि हाँ पर not found suitable, और उसके बाद में वो किसी और को वहाँ पर नौकरी दे देंगे, भ अभी तो इन्होंने बैकलॉग वेकेंसीज को बढ़ाने का काम किया, दो सो पॉइंट रोस्टर सिस्टम दोजार उन्नीस में इन्होंने लागू किया, अमेंडमेंट और टू सी स्टी प्रिवेंशन अफ एट्रोसिटी एक्ट नाइटी नाइटी नाइन को इन्होंने उसक जंटः पार्टी की सरकार को घुटने टेकने पड़े और वो उन्होंने अपना जो अमेंडमेंट ता उसको वापस लिया, ठीक उसी तरीके से इन्होंने अभी जो स्कॉलर्श्यिप्स हैं जो SCST OBC माइनुरिटी के लिए हैं उसको भी स्क्रैप करने का काम किया, तो मैं सी डिमांड फिर दुबार से दोराना चाहूंगा कि यह जो UGC का चेर्में ने इसको तुरंट टर्मिनेट किया जाए और लिखित रूप में इसको माफी मांगनी चाहे पुरे समाज से कि आइंदा इस तरीके की गलती या इस तरीके का मजाक हमारे जो हमारा educated class है उसके लिए नहीं करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद जै भीम, जै समिधान कोई question Thank you भले वापिस कर ले हूँ लेकिन जो सरक्मस्टांसेस है वो इससे ज़्यादा चीजें कह जाती है एक तरफ कारपुरी ठाकुर जी को आप भारत रतन दे रहे हो और दूसरी तरफ उसी सरकार को गिरा रहे हो जिसने नौकरियां दी है कारपुरी ठाकुर जी आरच्छर के लिए जाने जाते हैं आप आरच्छर पूरे देश में खतम कर दे रहे हो पॉइंताली इन्वस्ट्री में एक एससी वाइस चांसलर तीस इन्वस्ट्रीज है उत्तरफदेश की गवर्मेंट फंडेट एक एससी नहीं है एक एससी नहीं है यह जबकि गवर्मेंट गवर्नर पॉइंटीज होते हैं इसमें हार्ली मेरिट होती है सब आरच्छर के लोग हैं हन्डेट फिप्टी नाइन जो टाप इंस्टिटूट्स हैं कंट्री के एक डायरेक्टर एक वीसी एससी का नहीं है तो हमें कहने का मौका दिया कि यह पूरे आरच्छर के लोगों को भर दिया है इंस्टिटिवस्ट में और S.C.S.T. O.B.C. के खिलाफ हैं बस्दन बस्दन झाल झाल झाल